दोस्तों, आज का केस बहुत ही सेंसिटिव है, जिसकी वजह से इस केस के रियल कैरेक्टर यानी कि उनके असली नाम को बदल दिया गया है। हो सकता है कि रियल आइडेंटिटी रिवील होने की वजह से इस केस से जुड़े लोगों, उनकी फैमिली और रिलेटिव्स को किसी तरह की परेशानी होती। दोस्तों, दिल्ली के मोहन स्टेट रोड के पास एक कॉलोनी में एक मकान से बहुत बुरी बदबू आ रही है। पड़ोसियों ने दिल्ली पुलिस को कॉल करके बुलाया। पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। जिस मकान से बदबू आ रही थी वह एक कमरे का फ्लैट था। उस फ्लैट में लॉक लगा हुआ था। पुलिस ने लॉक तोड़ा और दरवाजा तोड़कर घर के अंदर दाखिल हुई। कमरे के अंदर एक लड़की का शव पड़ा था। लाश तकरीबन चार दिन पुरानी लग रही थी और उस लड़की की उम्र लगभग बत्तीस से पैंतीस साल के बीच रही होगी। जिस कमरे में लाश मिली थी वह कमरा बिल्कुल साफ सुथरा था, बस एक जगह पर कुछ जली हुई चीजों की राख पड़ी थी। पुलिस ने उस राख को हटाकर देखा तो उसमें से एक कागज का अधजला टुकड़ा मिला जिस पर अंकुर लिखा हुआ था। दोस्तों, आज का केस दो लड़कों की लव स्टोरी से शुरू होता है। इस केस में तीन मेन कैरेक्टर हैं, अंकिता, प्रीतम और सुप्रिया। यह केस दो लड़कों के बीच प्यार का केस है। कैसे यह प्यार से शुरू हुई कहानी क्राइम तक पहुंचती है, कैसे एक लड़का प्यार में पड़कर खुद को लड़की के जेंडर में बदल लेता है और आगे क्या कुछ होता है इस स्टोरी में। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो का क्लाइमेक्स आपको चौंका देगा। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए। दोस्तों, इससे पहले कि हम केस की डिटेल्स पर चले, अगर आपने Crime Digest चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है या आप Crime Digest चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों, आज का केस Mumbai के Vasai में रहने वाले अंकुर का है। अंकुर जो कि Mumbai के Vasai में रहता है, उसका भरा पूरा परिवार है। अंकुर के पिता बिजनेसमैन है और उनका बहुत अच्छा कारोबार है। अंकुर एक वेल सेटल्ड फैमिली से आता है। अंकुर ने एमबीए कर रखा था और वह अपने पिता के साथ बिजनेस संभाल रहा था। सत्ताईस जुलाई 2001 में अंकुर के मोबाइल पर एक कॉल आती है। जिस नंबर से कॉल आई थी वह दिल्ली का नंबर था, लेकिन वह कॉल एक रॉन्ग नंबर थी। अंकुर ने रॉन्ग नंबर कहकर कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। लेकिन दो दिन के बाद अंकुर के पास फिर से उसी दिल्ली वाले रॉन्ग नंबर से दोबारा कॉल आती है। अंकुर कॉल उठाता है और इस बार एक मिनट से ज्यादा बात होती है। दूसरी तरफ से कोई प्रीतम कॉल पर था। वह Mumbai में किसी जगह के बारे में अंकुर से पूछ रहा था। अंकुर ने बात की और कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। इन्हीं सब के दौरान अंकुर के फेसबुक पर उसे एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है। अंकुर उसको एक्सेप्ट कर लेता है और अंकुर फेसबुक के जरिए मैसेज के थ्रू जिसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट आई थी उससे बातचीत शुरू होती है। पता चलता है कि अंकुर से बात करने वाला कोई लड़का है और वह लड़का अंकुर को अपना नाम प्रीतम बताता है। दोनों में अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है। एक दूसरे से नंबर भी एक्सचेंज कर लेते हैं। जब अंकुर उस लड़के का नंबर अपने फोन में सेव करता है तो उसे पता चला कि उस नंबर पर अंकुर की पहले भी दो बार बात हो चुकी है। फिर पता चला कि वह वही लड़का है जिसका रॉन्ग नंबर अंकुर के पास सत्ताईस जुलाई को आया था। प्रीतम ने अंकुर को बताया कि वह भी एक बिजनेसमैन का बेटा है, उसका कपड़ों का व्यापार है। वह अपने पिता के साथ बिजनेस करता है और दिल्ली के करोल बाग में फैमिली के साथ रहता है। अंकुर और प्रीतम में दोस्ती और गहरी हो गई। अब नवंबर का मंथ स्टार्ट हो चुका था। अंकुर और प्रीतम में दोस्ती इतनी गहरी हो गई थी कि वह एक दूसरे से फोन पर लगातार बातें करते रहते थे। थोड़े ही वक्त में प्रीतम को इस बात का एहसास हो गया कि अंकुर का बिहेवियर काफी हद तक लड़कियों की तरह है। वह कुछ बातें इस तरह से करता था, उसकी बातें लड़कियों की तरह लगती थी। प्रीतम ने एक दिन अंकुर को वीडियो कॉल किया और अंकुर से वीडियो कॉल पर ही बात करने लगा। उसी दौरान अंकुर की कुछ हरकतें प्रीतम को बिल्कुल लड़कियों की तरह लगी। प्रीतम को यह बात अच्छी लगी क्योंकि प्रीतम को लड़कियों से ज्यादा इस तरह के लड़कों में इंटरेस्ट था और थोड़े ही दिनों के बाद दोनों एक दूसरे से गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की तरह बात करने लगे। धीरे धीरे वक्त निकला और दोनों में प्यार हो जाता है। लेकिन अंकुर और प्रीतम दोनों को यह बात पता थी कि उनकी फैमिली या समाज इस रिश्ते को कभी भी ना समझेगा और ना ही मानेगा, क्योंकि हम कितने भी मॉडर्न क्यों न हो जाएं, लेकिन हमारी सोसाइटी, हमारी फैमिली, हमारे रिलेटिव आज भी इस तरह के रिश्तों को अच्छा या फिर सही नहीं समझते हैं। अंकुर और प्रीतम एक दूसरे से इतना प्यार करते थे कि एक दूसरे से अलग होने के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। अब नवंबर की लास्ट वीक में अंकुर के घर वाले उसकी शादी की बात करते हैं। अंकुर को एक बात पता चलती है तो वह बेहद परेशान हो जाता है। वह प्रीतम से बात करता है और प्रीतम से कहता है कि उसे यह शादी नहीं करनी। प्रीतम ने अंकुर से कहा कि वह एक दूसरे से प्यार तो करते हैं, लेकिन इस रिश्ते के लिए कभी भी हमारे घर वाले नहीं मानेंगे। अब अंकुर और प्रीतम ने मिलकर एक फैसला किया कि उन दोनों में से अगर कोई एक लड़की बन जाए तो शायद घर वालों को मनाना आसान हो जाएगा। अब यह डिसाइड करना था कि कौन अपना जेंडर चेंज करके लड़की बनेगा। तो प्रीतम ने अंकुर से कहा कि अंकुर, तुम्हारी बहुत सारी बातें लड़कियों की तरह होती हैं या लड़कियों से मैच करती हैं, तो तुम अपना जेंडर आसानी से चेंज कर सकते हो। अंकुर को भी यह ठीक लगा, किसी को तो यह डिसीजन लेना ही था और वह प्रीतम से इतना प्यार करता था कि अपना जेंडर चेंज करने के लिए तैयार हो गया। अंकुर ने जब इस बारे में अपने घर वालों से बात की तो घर वाले बेहद नाराज हुए और अंकुर को बहुत समझाया, लेकिन अंकुर नहीं माना। वह अपना घर तक छोड़ने के लिए तैयार हो गया। अंकुर Mumbai में ही भयंदर रोड पर एक फ्लैट किराए पर लेता है। वह प्रीतम को भी अपने साथ बुला लेता है और दोनों भयंदर के उस फ्लैट में एक दूसरे के साथ रहने लग जाते हैं। थोड़े ही दिनों के बाद दोनों एक हॉस्पिटल का पता करते हैं जहां पर उन्हें जेंडर चेंज कराने की सर्जरी करवानी। 2 दिसंबर 2001 को अंकुर ने जेंडर चेंज करने की सर्जरी करवाई और वह लड़के से लड़की बन गया। प्रीतम उसका ध्यान रखने के लिए उसके पास ही अभी रुका हुआ था। अब अंकुर ने अपना नाम अंकुर से अंकिता रख लिया और वह लड़कियों के गेटअप में रहने लग गया। सब कुछ ठीक चल रहा था। अंकुर की तबीयत भी धीरे धीरे संभल गई थी। प्रीतम अब दिल्ली वापस चला गया। अंकुर अपने घर वालों से मिलने पहुंचा। घर वाले अंकुर का गेटअप और अंकुर का नाम अंकिता सुनकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और उसको घर से बाहर निकाल देते हैं। अंकुर बनी अंकिता प्रीतम से बात करती है और दिल्ली आने के लिए कहती है। अब अंकिता दिल्ली पहुंच गई। दिल्ली में मोहन स्टेट के पास एक फ्लैट रेंट पर लिया जाता है और अंकिता उसमें रहने लग गई। प्रीतम भी अंकिता से मिलने आता जाता रहता था। एक हफ़्ते निकलने के बाद अंकिता ने प्रीतम से कहा कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। प्रीतम ने कहा, ठीक है, मैं अपने घर वालों से बात करता हूँ। नेक्स्ट डे जब प्रीतम अंकिता से मिलने पहुँचा तो वह बहुत परेशान था। पूछने पर बताया कि मेरे घर वाले इस रिश्ते के लिए नहीं मान रहे हैं। फिर अंकिता ने प्रीतम से कहा कि हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। प्रीतम ने कहा, ठीक है, उसमें थोड़ा वक्त लगेगा। मेरे कुछ फ्रेंड है, मैं उनसे बात करता हूँ। अब प्रीतम भी अंकिता के साथ उसी फ्लैट में रहने लग गया और अंकिता को कहा कि मेरे घर वालों ने भी मुझे घर से निकाल दिया है। लेकिन जब से प्रीतम अंकिता के साथ रहने लगा था, तब से अंकिता के पेट में अक्सर दर्द होता था। कभी ज़्यादा दर्द होता था तो कभी कम दर्द होता था, लेकिन वह अक्सर बीमार सी रहने लगी। जब पंद्रह दिन और निकल गए तो अंकिता ने कहा कि हम शादी कब कर रहे हैं। तो प्रीतम ने बताया कि उसने एप्लीकेशन दे दिया है, जल्द ही रजिस्ट्रेशन के लिए कॉल आ जाए। अब जनवरी 2002 आ चुका था। अंकिता की तबीयत पहले से ज़्यादा खराब रहने लगी। प्रीतम और अंकिता डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर ने कुछ टेस्ट किए, लेकिन रिज़ल्ट नॉर्मल ही था। तो डॉक्टर ने दवाई दी और कहा कि आराम हो जाएगा, आप घर जाइए। लेकिन अंकिता की तबीयत और भी ज़्यादा पहले से खराब रहने लगी। वह पूरे दिन सुस्त रहती या तो सोती रहती। सत्ताईस फरवरी 2002 के दिन अंकिता को खून की उल्टियाँ होती हैं। वह घबरा जाती है और उसने यह बात प्रीतम को बताई। दोनों फिर से डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर ने फिर से कुछ टेस्ट किए और दवाइयाँ दी और घर जाने के लिए कह दिया। सत्ताईस फरवरी 2002 की ही रात को प्रीतम की एक फ्रेंड सुप्रिया प्रीतम और अंकिता के फ्लैट पर उनसे मिलने आती है। सुप्रिया को देखकर अंकिता बुरी तरह चौंक जाती है। ऐसा लगता है जैसे वह सुप्रिया को पहले से जानती थी। सुप्रिया उसको देखकर ज़ोर से हंसती है और कहती है कि आखिरकार तुम अपने अंजाम तक पहुँच ही गए अंकुर। यह बात सुनकर अंकिता बेहद परेशान हो जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने की वजह से वह ज़मीन पर गिर जाती है। प्रीतम और सुप्रिया दोनों साथ मिलकर हँसते हैं और अंकिता को कुछ भी समझ में नहीं आता है। सुप्रिया और प्रीतम दोनों मिलकर अंकिता को रस्सी से बाँध देते हैं और उसके मुँह में कपड़ा डालकर उसका मुँह भी बंद कर देते हैं और दोनों वही अंकिता के सामने ही एक दूसरे से शारीरिक संबंध बनाते हैं। यह सब देखकर अंकिता बेहद डर जाती है। सुप्रिया और प्रीतम एक तकिया लेते हैं और पूरी ताकत के साथ अंकिता के मुँह और नाक दबाते हैं। थोड़ी ही देर में अंकिता ने दम तोड़ दिया। प्रीतम और सुप्रिया वहाँ से सारे सबूत मिटा कर निकल जाते हैं। तीन दिन तक जब दरवाज़ा नहीं खुलता और पड़ोसियों को बदबू आती है तो किसी ने कॉल करके दिल्ली पुलिस को बुलाया और इस तरह से दरवाज़ा तोड़कर अंकिता की लाश को बरामद किया गया। पुलिस को शिनाख्त के लिए अंकिता के फ्लैट पर कुछ भी नहीं मिला था, क्योंकि प्रीतम और सुप्रिया पूरे कमरे की सफ़ाई करके गए थे। पुलिस को उस कमरे से सिर्फ़ एक जो कागज़ का टुकड़ा मिला था जिस पर अंकुर लिखा हुआ था, जो जलने से बच गया। पुलिस ने उस मकान मालिक को कांटेक्ट किया जिसका वह फ्लैट था और उसको मोहन स्टेट थाने में बुलाया और अंकिता की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। थोड़ी ही देर में उस फ्लैट का मालिक मोहन स्टेट पुलिस स्टेशन पहुँचता है। पुलिस ने उससे डिटेल्स में पूछताछ की तो पता चला कि कमरा अंकुर की आईडी पर लिया गया था।
जो Mumbai का रहने वाला था। पुलिस को लगा कि जिसकी लाश मिली है वह अंकुर की गर्लफ्रेंड है और अंकुर ने पहले उसका कत्ल किया और फिर वहां से फरार हो गया। पुलिस की एक टीम Mumbai उस एड्रेस पर पहुंचती है जो अंकुर की आईडी पर था। वहां अंकुर का परिवार मिलता है। पुलिस ने पूछताछ की और परिवार वालों को बताया कि अंकुर किसी का कत्ल करके भाग गया है। अब घर वाले परेशान हो गए। पुलिस अभी अंकुर के घर वालों से पूछताछ कर ही रही थी कि इधर दिल्ली में अंकिता की जो लाश मिली थी उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई और पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने इस केस को और उलझा दिया। डॉक्टर ने पुलिस को बताया कि जिसकी लाश मिली है उसने हाल ही में लड़के से लड़की बनने के लिए अपने जेंडर को चेंज करवाया है। इसके अलावा डॉक्टर ने पुलिस को यह भी बताया कि जिसकी लाश मिली है उस लड़की को पिछले दो महीने से धीमा जहर दिया जा रहा था, जिसकी वजह से उसके बॉडी के ऑर्गन्स धीरे धीरे फेल हो रहे थे और खराब हो गए थे। और फिर किसी चीज से उस लड़की के मुंह और नाक को दबाया गया था, जिससे दम घुटने की वजह से उसकी मौत हो गई थी। दिल्ली पुलिस की जो टीम Mumbai में अंकुर के घर वालों से पूछताछ कर रही थी, उनको अंकुर और प्रीतम की पूरी सच्चाई पता चल चुकी थी। अंकुर के घर वालों ने प्रीतम के बारे में भी पुलिस वालों को बताया, लेकिन उनके पास प्रीतम की कोई तस्वीर नहीं थी। पुलिस वाले अंकुर और अंकुर से अंकिता बनी लड़की दोनों की फोटो और आईडी लेकर दिल्ली वापस आ जाते हैं। अंकुर के पिता भी पुलिस वालों के साथ आते हैं और अंकुर का शव उनके पिता को सौंप दिया जाता है। यह तो कंफर्म हो गया था कि यह लाश अंकुर उर्फ अंकिता की थी, लेकिन कत्ल क्यों हुआ और प्रीतम कहाँ है, यह जानकारी पुलिस के पास अभी तक नहीं थी। पुलिस को जिस फ्लैट से लाश मिली थी उनके पड़ोसियों से पुलिस वालों ने बात की कि किसी ने अगर प्रीतम को देखा है तो उसका स्केच बनवाए और फ्लैट के मालिक को भी थाने में बुलाया गया ताकि सबकी मदद से प्रीतम का एक स्केच तैयार किया जाए। इस तरह से प्रीतम का एक स्केच यानी कि पोस्टर तैयार किया गया और दिल्ली के हर पुलिस स्टेशन में भेज दिया गया और साथ ही साथ उसके पोस्टर और स्केच को दिल्ली के जगह जगह पर लगा दिया गया। अभी एक दिन ही निकला था कि पुलिस को प्रीतम के बारे में जानकारी मिली। पुलिस उस लोकेशन पर पहुंचती है और प्रीतम को एक कपड़े के शोरूम से गिरफ्तार कर लिया जाता है। पुलिस प्रीतम से अपने तरीके से थोड़ा सख्ती से पूछताछ करती है। थोड़ी ही देर में प्रीतम टूट जाता है और फिर वह बयान देता है कि उसने ही अंकुर उर्फ अंकिता की हत्या की है और यह सब उसने अपनी गर्लफ्रेंड सुप्रिया के कहने पर किया है। पुलिस ने सुप्रिया का एड्रेस लिया तो पता चला कि सुप्रिया प्रीतम के साथ उसके फ्लैट पर ही रहती थी। पुलिस प्रीतम के फ्लैट पर पहुंचती है और सुप्रिया को भी गिरफ्तार करके थाने लाया जाता है। सुप्रिया और प्रीतम ने सच बताना शुरू किया। प्रीतम किसी बिजनेसमैन का बेटा नहीं था, बल्कि वह एक कपड़े के शोरूम में जॉब करता था। सुप्रिया बताती है कि वह 2000 में Mumbai के एक कॉलेज में किसी कंपटीशन एग्जाम के लिए गई थी। वहीं पर उसने अंकुर को देखा था। अंकुर उसे बहुत पसंद आया था और उसने उसी वक्त अंकुर से बात करने की कोशिश की, लेकिन अंकुर ने सुप्रिया में कोई इंटरेस्ट नहीं लिया। सुप्रिया ने अंकुर के साथ उसके दोस्तों से अंकुर के बारे में जानकारी ली। अंकुर के दोस्तों ने यही समझा कि अगर एक लड़की किसी लड़के के बारे में पूछ रही है तो यह प्यार मोहब्बत के अलावा और क्या हो सकता है। इस तरह से उसके दोस्तों ने अंकुर की सारी डिटेल सुप्रिया को दे दी। सुप्रिया को नेक्स्ट डे ही दिल्ली वापस भी आना था। उसके पास ज्यादा वक्त नहीं था कि वह अंकुर से टाइम लेकर बाद में मिल सके या बात कर सके, इसलिए वह अंकुर के पीछे पीछे उसकी क्लास तक चली गई और उससे उसका नंबर मांगने लगी। अंकुर ने मना कर दिया। अंकुर सुप्रिया को इतना ज्यादा पसंद आ गया था कि वह किसी भी कीमत पर अपने और अंकुर की बातचीत को आगे बढ़ाना चाहती थी। सुप्रिया को उस वक्त अंकुर के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। अंकुर कहीं भी जा रहा था तो वह उसके पीछे पीछे जा रही थी। अंकुर परेशान होकर सुप्रिया की कंप्लेन कॉलेज के एडमिन से कर देता है। कॉलेज का एडमिन सुप्रिया को बहुत डांट फटकार लगाता है और सुप्रिया यह बेइज्जती अपने साथ एग्जाम देने गए दोस्तों के सामने चुपचाप सह लेती है। एग्जाम खत्म होता है और सुप्रिया दिल्ली आ जाती है। सुप्रिया के मन में उसकी इस बेइज्जती का एहसास कभी भी खत्म नहीं हुआ था। इस बेइज्जती ने सुप्रिया के अंदर अंकुर के लिए इतना जहर भर दिया था कि वह अंकुर से बदला लेने के लिए सोच रही थी। सुप्रिया दिल्ली में एक दिन शॉपिंग के लिए जाती है और वहाँ शोरूम में उसकी मुलाकात प्रीतम से होती है। दोनों में बातचीत शुरू होती है। दोनों के मिजाज काफी मिलते हैं और फिर धीरे धीरे एक दूसरे से मिलना जुलना शुरू करते हैं। थोड़े वक्त में प्रीतम और सुप्रिया में प्यार हो जाता है, लेकिन सुप्रिया के लिए यह प्यार सिर्फ अपनी जिस्मानी जरूरत को पूरा करने तक ही रहता है। लेकिन प्रीतम सुप्रिया से बहुत ज्यादा प्यार करता है, जिसे सुप्रिया बहुत अच्छी तरह समझती थी। एक दिन सुप्रिया ने प्रीतम से मुंबई में हुई अपनी बेइज्जती की घटना के बारे में बताती है और कहती है कि मुंबई में हुई उसकी इस बेइज्जती का बदला अगर प्रीतम लेगा तभी वह प्रीतम के साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाएगी। क्योंकि सुप्रिया ने अंकुर के दोस्तों से अंकुर की सारी डिटेल्स ले रखी थी तो वह यह सारी डिटेल प्रीतम को दे देती है और उस डिटेल से प्रीतम अंकुर को हर जगह स्टॉक यानी कि पीछा करने लग जाता है। फेसबुक से अंकुर का मोबाइल नंबर लेता है और रॉन्ग नंबर बनकर अंकुर को कॉल करता है। फेसबुक के जरिए भी वह उससे दोस्ती करता है। प्रीतम ने जो कुछ भी अंकुर के साथ किया या फिर अंकुर से जो कुछ भी करवाया, यह सब प्रीतम और सुप्रिया की प्लानिंग थी। जब अंकुर लड़की बनकर दिल्ली आ गया तो उसको धीमा जहर देने लगी ताकि धीरे धीरे करके अंकुर मर जाए और किसी को पता भी न चले। लेकिन सुप्रिया को अंकुर को अपने सामने मारना था और उसे तड़पते हुए देखना था, जिसकी वजह से वह उस रात प्रीतम के उस फ्लैट पर गई और अंकुर ने उसको पहचान लिया था। सुप्रिया और प्रीतम के बयान के बाद पुलिस चार्जशीट दायर करती है और कोर्ट ने सुप्रिया और प्रीतम को उम्र कैद की सजा सुनाई। अभी तक की अपडेट के मुताबिक सुप्रिया और प्रीतम जेल की सजा काट रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको यह स्टोरी कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो Crime Digest चैनल को SUBSCRIBE करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी इसी तरह के एक नए केस के साथ। तब तक सुरक्षित रहें।